Hello students, welcome to my application. तो चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं बोनस शेयर के, ठीक है। अब देखो जैसे मैंने पढ़ाया था, ठीक है, जो स्टार्टिंग में जो लेक्चर लिया था, ठीक है, हमने जो बेसिक पढ़ा था एग्जैक्टली वैसा ही काम करना है, ठीक है। लेकिन मैंने जो बताया था ना वो बैलेंस शीट, मतलब एकदम रियलिटी के हिसाब से बैलेंस शीट में क्या फ़र्क पड़ता है वो भी मैंने बताया था आपको। बोनस शेयर से जो क्वेश्चन आते हैं ना वो इस टाइप के शॉर्ट क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। और बड़े क्वेश्चन जो आते हैं वो आपको जो आपके चौथे नंबर का जो चैप्टर है, ठीक है, मतलब प्रेफरेंस है रिडेम्पशन का, उसके साथ मर्ज करके पूछा जाता है, ठीक है। तो वो बात की बात है, पहले हम ये समझ लेते हैं कि यहाँ पर हमारे पास बोनस देने के जो शॉर्ट क्वेश्चन है वो कैसे करेंगे। देखो issue the share capital of, देखो आपको है ना क्वेश्चन के अंदर एक चीज ध्यान रखना कि पहले नंबर ऑफ शेयर कितने हैं, ठीक है। पहले पहला पॉइंट आपको नंबर ऑफ शेयर देखना है। अगर नंबर ऑफ शेयर गलत ले लिया ना क्वेश्चन के अंदर तो गलती हो जाएगी कि आपका बोनस गलत आ जाएगा, ठीक है। क्योंकि क्वेश्चन के अंदर वो लोग है ना दो तीन जगह पे नंबर ऑफ शेयर अलग अलग देंगे, ठीक है। कि नंबर ऑफ शेयर पे खास ध्यान रखना क्योंकि वो लोग ऑथोराइज कैपिटल भी देंगे, ठीक है, फिर इश्यू भी देंगे और पेड अप भी अलग से देते हैं। तो ये सब चीज आप ध्यान रखना, मैं अभी आपको बताता हूं। देखो तो चलो देखो क्या लिखा है, आपको एक कैपिटल दे रखी है जो बंसीधर लिमिटेड की दे रखी है और वो 50,000 इक्विटी शेयर की है और रुपीज टेन रुपीज की। मतलब देखो यहाँ पर तो आपको दिख जाता है कि सर पचास हजार शेयर है, ठीक है। तो बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं यहीं से मतलब सोच लेते हैं कि चलो पचास हजार शेयर, ऐसा मत करना, ठीक है। On the thirty first three two thousand eleven it had four four lakhs, okay, four lakhs to the credit to the general reserve and one lakh fifty thousand to the credit of the profit and loss account, okay. And the company decided to issue in the bonus share the rate of one share for every two share held. देखो यहाँ पर लिखा है बोनस का part, one share for every two share held, ठीक है। और देखो क्या लिखा है, utilize utilize the general reserve up to two lakhs and the balance amount in profit and loss account, okay. आपको यही सेम पॉइंट पूछ लेंगे एमसीक्यू में, ठीक है। और assuming that the above scheme has been, okay, ये सब की कोई जरूरत नहीं, आपको सिर्फ जनरल एंट्री करनी, ओके। अब देखो कैसे क्या करना है पहले समझ लेना। क्वेश्चन के अंदर इतना अच्छा है ना कि हमारे पास क्वेश्चन के अंदर सीधा सीधा बोल दिया कि पचास हजार शेयर है और यहाँ पर दूसरे कोई और शेयर है ही नहीं, ठीक है, कि जिसमें ऑथोराइज कैपिटल दे रखी है, जिसमें पेड अप कैपिटल दे रखी है, तो ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं है। तो समझ जाओ कि आपके पास नंबर ऑफ शेयर कितने हैं, फिफ्टी थाउजेंड। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ नंबर ऑफ।
शेयर जो है कंपनी के पास है फिफ्टी थाउजेंड और एक शेयर रुपीज टेन का, ठीक है। पहली इंफॉर्मेशन ये अपने को कलेक्ट करनी। फिर दूसरी बात यह है कि क्वेश्चन के अंदर आपके पास जनरल रिजर्व और प्रॉफिट लॉस अकाउंट का बैलेंस कितना है, क्योंकि उसके बिना तो हम बोनस ही नहीं दे सकते। याद करो इसके पहले के लेक्चर का आपका जो लास्ट टॉपिक था, ठीक है, अवेलेबिलिटी ऑफ रिसोर्सेज। अगर उसके रिसोर्सेज से आपके पता नहीं है तो फिर कैसे बोनस दे सकते हो। देखो आपके पास जनरल रिजर्व है चार लाख का, ओके, और आपके पास प्रॉफिट लॉस अकाउंट जो है ना उसका अमाउंट है बोले कि एक लाख पचास हजार। तो पहले ये डिसाइड करो कि हम बोनस कितना देने वाले, क्योंकि अगर आपका बोनस के हिसाब से आपके पास रिसोर्सेज ही अवेलेबल नहीं है तो आप बोनस नहीं दे सकते, है ना। तो बोनस देने के लिए जो आपके पास रिसोर्सेज अभी तक दो है, एक तो जनरल रिजर्व पीएनएल अकाउंट। तो चलो बोनस की कैलकुलेशन करवाता हूँ। देखो बोनस में क्या बोला है, one share for every two share held, ऐसा लिखा है। मतलब मैं यहां पर भी लिख देता हूं one share for every two share held, ऐसा लिखा है। इसका मतलब ये हो जाएगा कि आपके पास दो शेयर होंगे ना तो कंपनी आपको एक शेयर फ्री में देने वाली, ठीक है, ये इसका मतलब हो जाता है। तो अगर ये आदमी, किसी भी आदमी के पास अगर कंपनी का शेयर होंगे उसको दो पे एक शेयर फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे। तो अगर कंपनी के पास पचास हजार शेयर है तो पचास हजार शेयर के बदले में मार्केट में कितने बोनस शेयर लोगों को देने पड़ेंगे? तो आप बोलोगे सर पच्चीस हजार शेयर मार्केट में इश्यू करने पड़ेंगे। ये पच्चीस हजार तो शेयर आए, अब पच्चीस हजार शेयर एक शेयर रुपये दस का होगा तो टोटल बोनस शेयर की जो अमाउंट होगी ना वो दो लाख पचास हजार रुपये हो जाएगी। अब दो लाख पचास हजार रुपये की बोनस अमाउंट आपको देनी है, लेकिन आपको देखो क्वेश्चन के अंदर बोला भी गया है कि जनरल रिजर्व को कितने तक यूज करना है, तो देखो जनरल रिजर्व को यूज करना है अप टू टू लाख, मतलब जनरल रिजर्व में से आप दो लाख से ज्यादा अमाउंट मत यूज करो, ठीक है। और बोनस कितना देना है, दो लाख पचास हजार। तो आप ऐसा भी नहीं कर सकते कि पूरा दो पचास जनरल रिजर्व से दे दो, ठीक है, क्योंकि देखो जनरल रिजर्व में चार लाख रुपए है अपने पास, दे सकते, लेकिन उसने मना किया है कि यहाँ पर जनरल रिजर्व में से आप ओनली दो लाख ही यूज करो।
तो मैंने जनरल रिजर्व से दो लाख यूज किया, तो सीधी बात है बाकी का अमाउंट सीधा सीधा पीएनएल से ही जाएगा, सीधे सीधा पीएनएल से ही जाएगा। तो बाकी बचा पचास हजार का जो बैलेंस है वो पीएनएल से यूज करना पड़ेगा। और फिर बोला इसकी जर्नल एंट्री करो, तो देखो सबसे पहली जर्नल एंट्री होती है जिसमें से बोनस देते हैं वो डेबिट, तो जनरल रिजर्व अकाउंट क्या हो जाता है, debit. Profit and loss account क्या हो जाता है, डेबिट। और to bonus to equity share holder account क्या हो जाता है, क्रेडिट। कितना बोनस दिया, तो देखो दो लाख जनरल रिजर्व में से अरेंजमेंट किया, पचास हजार पीएनएल अकाउंट से, और टोटल हो गया दो लाख पचास हजार। ओके, और दूसरा वाला एंट्री होता है bonus to equity share holder account कितना आ जाएगा, दो लाख पचास हजार, और to equity share capital, to equity share capital account कितने शेयर इश्यू किए थे, तो दो लाख पचास हजार। बस बात खत्म। ये दो एंट्री करनी, ठीक है। और ये आप एक सिस्टमेटिक वे से आप टेबल बना लेना एग्जाम के अंदर डेबिट और क्रेडिट का, ठीक है। वो एल एफ बीच में जो लेजर फोलियो होता है वो सब, ठीक है, वो तो सब आप बना दो, ठीक है। ये जनरल एंट्री। अब बोनस देने के बाद जो बैलेंस शीट में जो फेरफार होगा वो क्या होने वाला, ठीक है। तो change due to bonus, bonus देने से क्या चेंज होगा, तो देखो कंपनी के जो इक्विटी शेयर हो जाएंगे, कंपनी के पास जो इक्विटी शेयर हो जाएंगे वो कितने हो जाएंगे, अभी तक कितने थे, पचास हजार शेयर थे, अभी तक पचास हजार थे, लेकिन हुआ क्या, हमने पच्चीस हजार शेयर बोनस में न्यू दे, तो पच्चीस और पचास दोनों का टोटल करके नई जब बैलेंस शीट बनेगी ना तो पचहत्तर सेवेंटी फाइव थाउजेंड शेयर हो जाएंगे, और एक शेयर कंपनी का दस रुपये का था, मतलब सात लाख पचास हजार रुपये के कंपनी में कैपिटल दिखेगी। और अगर आपके पास जो रिजर्व एंड सरप्लस है उसके अंदर जो जनरल रिजर्व का पोर्शन था जो आपका पहले चार लाख था, और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का जो पोर्शन था जो एक लाख पचास हजार आपके पास पहले था बिफोर द बोनस, बोनस देने से पहले, ठीक है, ये रहा बोनस देने से पहले चार लाख है और बोनस देने से पहले एक लाख पचास हजार। तो बोनस देने के बाद यहां पर बोनस देने के बाद क्या हो सकता है, तो ये दो लाख यूज कर लिया।
और यहाँ पर से पचास हजार यूज कर लिया। तो नई जब बैलेंस शीट बनेगी तो यहाँ पर दो लाख निकल गया तो दो लाख बचेगा, और यहाँ पर पचास हजार निकल गया तो एक लाख बचेगा। बस नई बैलेंस शीट में इतना चेंजेस होता है, ठीक है। तो देखो आपको अगर एमसीक्यू में पूछना चाहते तो कुछ भी पूछ सकते हैं, यहाँ पर से कोई भी एक अमाउंट को पूछ सकते हैं। क्वेश्चन बना दिया, आपको बोल देंगे कि आफ्टर the मतलब after giving a bonus general reserve बता दो, या तो रिजर्व सरप्लस का बैलेंस बता दो, ठीक है, या तो कैपिटल का बैलेंस बता दो, ठीक है, कुछ भी पूछ सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको पूरी प्रोसीजर आनी चाहिए। ये तो मैंने एकदम लिख के बता दिया, आप डायरेक्ट भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये आपका पूरा फुल टू क्वेश्चन हो गया। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब देखो दूसरा क्वेश्चन ऐसा ही है same. On the thirty first three two thousand sixteen the issue, देखो ध्यान से पढ़ना आप यहाँ पर, issue and paid up, issue भी है और पेड अप भी है, मतलब समझो कि जितना मार्केट में इश्यू किया उतना पेड अप हो चुका है। और एक कोई टीना लिमिटेड करके कंपनी है जिसका चार लाख है इश्यू एंड पेड अप, और डिवाइडेड है वो भी दस रुपये से, लेकिन आठ रुपये ही call up and paid up है। मतलब समझो कि मार्केट में आपकी जो issue and paid up capital जो है ना वो कितनी है, चार लाख, ओके। और आपका पेड अप पर शेयर कितना है, पेड अप पर शेयर है आठ रुपये, ठीक है। एक्चुअल में है दस रुपये का शेयर, रुपीज टेन जो है वो कंपनी की फेस वैल्यू है, लेकिन अभी तक आठ रुपये ही पेड अप है। तो मुझे बताओगे नंबर ऑफ शेयर निकालने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा? नंबर ऑफ शेयर क्वेश्चन में नहीं दिया, क्योंकि विदाउट नंबर ऑफ शेयर आप कैसे काम करोगे, ठीक है। नंबर ऑफ शेयर कितना होगा बताओगे? क्या करें, मैं चार लाख रुपए को दस से डिवाइड करूं या आठ से डिवाइड करूं? सवाल यहाँ पर आएगा, आपको भी कंफ्यूजन यही होता है। मतलब इतने साल से मैं पढ़ा रहा हूँ, मुझे पता है कि मोस्टली स्टूडेंट यहाँ पर आके पूछते ही पूछते कि सर अब किससे डिवाइड करें। तो देखो एक चीज़ बहुत अच्छे से समझो कि आपको यहाँ पर पेड अप कैपिटल दे रखी है और यहाँ पर पेड अप अमाउंट कितनी है, आठ रुपये। तो जब कैपिटल पेड अप दे रखी है तो अमाउंट जो डिवाइड होगी ना वो भी पेड अप वाली ही होगी, आठ, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखा करो, ओके। तो ये आ गया, आ गया आपका पचास हजार। ये पचास हजार है ना, वो शेयर की अमाउंट आई। ओके, अब देखो यहाँ पर कंपनी के डायरेक्टर्स क्या बोल रहे हैं, तो कंपनी के डायरेक्टर्स जो है वो बोल रहे हैं कि भाई हमें कैपिटलाइज करना है, capitalise the reserve of one lakhs and utilise the amount as a bonus in the making a partly paid up share to fully paid up. Company के पार्टली पेड अप शेयर को फुल्ली पेड अप करना है और आपको जर्नल एंट्री लिखनी है। तो एक काम करते हैं, हम बोनस दे देते हैं यहाँ पर, bonus to partly paid up to fully paid up. Okay, तो चलो देखो बोनस कितना दे सकते हैं, पचास हजार का शेयर था और आपको ये देखना है कि कितने शेयर के पैसे से पार्टली पेड अप था, तो दो रुपए से बाकी था, क्योंकि दस रुपए का उसका शेयर था, आठ रुपए कंपनी ने ले लिए थे ऑलरेडी, तो दो रुपए बाकी था। कंपनी ने बोला जाने दो, वो दो रुपए ही बोनस में दे देते, तो एक लाख रुपए का बोनस आ रहा है। और अपने पास यहाँ पर जो रिजर्व को कैपिटलाइज करने की बात बोली है ना, वो भी एक लाख ही बोली, ठीक है। तो हमारे पास रिजर्व भी तो है, इसका मतलब है रिजर्व। तो अब यहाँ पर जो फर्स्ट एंट्री होगी वो क्या होगी, तो ऐसा मत सोचना कि जो लास्ट टाइम पे एंट्री किया तो वही हो जाएगा। यहाँ पर पार्टली पेड अप वाला है तो तीन एंट्रियाँ होती है, और तीन एंट्री में सबसे पहली होती है equity share final call account debit हो जाएगा, क्योंकि आप फाइनल कॉल मंगवाओगे उसकी एंट्री करनी पड़ेगी पहले। To equity share capital account. Okay, ये एक लाख का वैल्यू आ गया और ये दूसरा एक लाख का वैल्यू आ गया। और खास करके आप बोनस दे रहे हो उसका रिजर्व का नाम यहाँ पर नहीं है, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ रिजर्व अकाउंट, ठीक है। आप रेवेन्यू रिजर्व या तो कुछ भी लिख सकते हो क्योंकि नाम उन्होंने दिया नहीं है। तो एक लाख का रिजर्व हम दे रहे हैं, एक लाख का रिजर्व को हम कैपिटलाइज कर रहे हैं, और यहाँ पर जो नाम आता है वो आता है bonus to equity share holder account. और जो थर्ड होता है उसमें bonus to equity share holder account debit एक lakh to equity share final call आता है, फाइनल कॉल अकाउंट एक लाख, ठीक है, ये आपका एंट्री होता है। और ये एंट्री होने के बाद पोस्ट बोनस, मतलब पोस्ट बोनस, बोनस देने के बाद आफ्टर बोनस क्या फर्क पड़ेगा, तो आपके पास जो पहले इक्विटी शेयर कैपिटल था ना, वो पहले कितना था, बोले कि पचास हजार शेयर थे तो अभी भी पचास ही रहने वाले, लेकिन पहले क्या था आठ रुपये पेड अप था ना, अभी वो दस रुपये हो जाएगा, टेन रुपीज फुल्ली पेड हो जाएगा, क्योंकि पहले क्या था चार लाख रुपए थे आठ रुपये के हिसाब से, तो अभी वो दो रुपये था वो बोनस में आ गया तो वो पूरा पेड अप हो जाएगा। तो अभी क्या हो जाएगा आपका पाँच लाख रुपए की कैपिटल बन जाएगी पूरी नई बैलेंस शीट के अंदर। और रिजर्व तो देखो अपने पास रिजर्व का बैलेंस दिया नहीं था उन्होंने, तो जो रिजर्व था वो बोला कि एक लाख का ही कैपिटलाइज करना था, तो एक लाख का ही अमाउंट आपके पास है, तो उसमें से बोनस दे दिया, बात खत्म हो गई, ठीक है। तो देखो इस तरीके से काम करना, ओके, और कुछ नया नहीं है, ठीक है। आपको दोनों क्वेश्चन ऐसे पूछ सकते हैं शॉर्ट में, आपको कुछ भी यहाँ से पूछ सकते हैं, एमसीक्यू में भी कुछ भी, मतलब समझो कि bonus, number of share bonus कितने दे रहे हैं, ठीक है, कितना रिजर्व हम यूज़ कर रहे हैं, कौन सा रिजर्व कितना यूज़ कर रहे हैं, वो भी बता सकते हैं, मतलब वो भी बोल सकते हैं, ठीक है। कि आपको ऐसा भी बता सकते हैं कि जनरल रिजर्व से इतना अमाउंट यूज़ किया तो बाकी का पीएनएल से यूज़ किया, तो वो पीएनएल से यूज़ वाला अमाउंट कितना है, ठीक है। तो इस टाइप से क्वेश्चन बना के पूछ सकते हैं, ठीक है, या तो कोई जनरल एंट्री डायरेक्टली पूछ लें, ठीक है। चलो तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Okay, good bye.